भाई, आज मैंने फिर से कर दी है चिली पनीर बनाने बनाने की तैयारी और ये देखिए मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज काटे हैं थोड़ा सा बड़े साइज़ में। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। और ये पनीर मैंने खुद से ही घर पे बनाया है तो आज इसी का जो है चिली पनीर बनाऊँगी। आप इसकी शेप देख के आइडिया लगा ही सकते हैं। इसके बाद देखिए सरसों का तेल डाला है मैंने कढ़ाई में और आज का जो चिली पनीर है थोड़ा सा स्पाइसी बनाऊँगी और जब ये सरसों का तेल अच्छे से जो है मतलब इसकी जो कच्चेपन की महक आती है ना वो हट जाएगी तो इसमें ये जितनी मैंने वेजिटेबल्स कट करी हैं वो डाल दूँगी। और साथ ही साथ में मैंने आज एक ना हरी मिर्च भी कट की है, थोड़ा सा इसको स्पाइसी बनाऊँगी क्योंकि मेरा बेटा आरव नहीं खाएगा चिली पनीर तो सोना थोड़ा सा खा लेती है। अब हम ना इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्का सा मैं इसमें नमक डालूँगी जिसकी वजह से जो है ये प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर मैंने बीज हटा के डाले हैं, ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएँगे। अब अगर आप चाहो तो इसमें डायरेक्टली चाइनीज़ के मसाले डाल सकते हो, लेकिन मैंने इसमें ना थोड़ा सा मसाले भी डाले हैं जैसे मिक्स मसाला और हल्का सा धनिया पाउडर वगैरह भी डाल डालूँगी मैं इसमें। आप चाहो तो डायरेक्टली मतलब जैसे सोया सॉस, विनेगर वगैरह डाल सकते हो। तो मैं थोड़ा सा डालूँगी, मैंने यहाँ पर लाल मिर्ची डाली है हल्की सी और थोड़ा सा जो है धनिया पाउडर और मिक्स मसाला डाला है और अब इसको ना अच्छे से मिक्स करूँगी। तो इसको डालने की वजह से भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आया था इसमें और मैं ना इसको बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बनाऊँगी और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं बनाऊँगी। तो मसाले मैंने जो नॉर्मल सब्ज़ी में डलते हैं वो भी डाले हैं और फिर जो चाइनीज़ के लिए डलता है जैसे केचप, सोया सॉस और विनेगर वगैरह वो भी डाला है। तो बहुत ही टेस्टी हो रहा था और आज मैंने ये पनीर ना लंच में बनाया था। साथ ही मैंने यहाँ पर जो है दाल बनाई थी, दाल तड़का और रोटी और चावल। तो आज का जो लंच है वो बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो हल्का सा मैं इसमें पहले पानी डालूँगी, वो इसलिए कि क्योंकि इसमें जो मैंने मसाले वगैरह डाले हैं ना तो वो थोड़ा सा अच्छे से पक जाएँगे। अब मैंने इसमें जो है सोया सॉस डाला है, देखिए काफ़ी कम डाला है सोया सॉस। और उसके बाद जो है मैं इसमें डालूँगी विनेगर। विनेगर भी बहुत ही कम डालना है, जितनी मतलब क्वांटिटी सब्जी की है ना उस हिसाब से डालना, नहीं तो कई बार खट्टा हो जाता है विनेगर से।
और
अब ना इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, ये देख सकते हैं। और इसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केचप और केचप के बाद में हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। अगर आप चाइनीज़ बना रहे हो तो कॉर्नफ्लोर तो मतलब मस्ट है कि आपको चाहिए ही चाहिए। ये देखिए इतना मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और ये कॉर्नफ्लोर ना आपको पानी में मिक्स करके डालना है, मतलब पानी इसमें मिक्स करके डालना है। इससे ही जो है इसकी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छी बनेगी और जिस हिसाब से आप इसको पतला रखोगे, गाढ़ा रखोगे, उस हिसाब से इसकी ग्रेवी बनेगी। तो इस तरीके से मैंने इसको इसमें डाल दिया है और अपना इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, ये देख सकते हैं बढ़िया ढंग से। और अगर आपको एकदम ड्राई चाहिए ना तो आप फिर कॉर्नफ्लोर में ज़्यादा पानी ऐड मत करना और इस तरीके से तो इसको जो है पकाएंगे। पक तो वैसे ही जो हमारी वेजिटेबल्स हैं वो हो ही गई हैं सौते, लेकिन थोड़ा सा मैंने जो है यहाँ पर हल्का सा पानी डाला है और उसके बाद इसमें पनीर ऐड कर दूँगी। पनीर को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगाऊँगी और जब ढक्कन लगाऊँगी तो मतलब जो गैस है वो बंद कर दूँगी ताकि ये जो पनीर है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। वैसे तो पनीर सॉफ्ट ही है क्योंकि मैंने खुद ही बनाया है इसको घर पे, तो रेडीमेड पनीर कई बार हो सकता है कि जैसे हार्ड हो, लेकिन ये मैंने बनाया था, तुरंत ही बनाया था, फ्रेश था, तो इस वजह से जो है ये हार्ड नहीं था। और जो है ये देखिए हल्का सा मैंने नमक टेस्ट किया था, तो उसके बाद थोड़ा सा नमक मुझे कम लग रहा था तो वो मैंने ऐड कर दिया। और उसके बाद जो है इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे और धनिया पत्ती डालने के बाद जो है अगर आपको ये लग रहा है कि ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है, क्योंकि चिली पनीर की एक खासियत होती है, जैसे अब ये इतना, अगर आपको तो आप इसको थोड़ी देर में देखोगे ना तो ये और ही ज़्यादा मतलब ड्राई ड्राई सा हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने हल्का सा इसमें पानी ऐड किया था और थोड़ा सा जो है इसमें धनिया पत्ती ऐड की और यहाँ पर बन के रेडी है हमारा टेस्टी टेस्टी चिली पनीर। जब भी चाइनीज़ कुछ बनाओ ना तो पूरे घर में ऐसी खुशबू फैल जाती है कि क्या ही बताऊँ। बच्चों को तो मतलब गेट से ही पता चल जाता है कि आज क्या बना है घर पे। तो मुझे तो ये बहुत टेस्टी लगी। आप लोग किस तरीके से बनाते हो मुझे भी कमेंट सेक्शन में बताना।